हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। दोस्तों, अगर कहानी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। यह क्या बहू, आज भी इतनी रोटियां बच गई। दो साल हो गए इस घर में, लेकिन आज भी अक्ल नहीं आई। यह क्या कुशल गृहिणी के लक्षण हैं? पर मम्मी जी, मैंने खाना तो लिमिटेड ही बनाया था। पर संतोष जी बाहर दोस्तों के साथ खाना खा कर आ गए। पति तेरा है, पूछ नहीं सकती थी कि खाना घर पर खाएगा कि बाहर खा कर आएगा? मम्मी जी, शाम को सात बजे तो बात हुई थी, तब तो उन्होंने कुछ नहीं कहा। अब मुझे क्या पता कि ये बाहर खाना खा कर आएंगे, तब तो ऐसा कुछ प्रोग्राम उन्होंने बताया नहीं। ठीक है ठीक है, जाकर अपना काम कर, अब सुबह बासी रोटी खानी पड़ेगी। यह थी रेखा जी, जो अपनी बहू सुनीता को डांट रही थी। सुनीता रेखा जी की बड़ी बहू है, जिसका विवाह संतोष से दो साल पहले हुआ है। रेखा जी के परिवार में उनके पति रमेश जी, बड़ा बेटा संतोष, बहू सुनीता, छोटा बेटा सोनू और बहू पिंकी है। सुनीता और पिंकी दोनों सगी बहनों की तरह ही रहती हैं, क्योंकि दोनों की उम्र में कोई खास फर्क नहीं है और दोनों की शादी भी एक साथ हुई थी और दोनों एक साथ बहू बनकर इस घर में आई थी। लेकिन रेखा जी का ऐसा मानना है कि बड़ी बहू ज़्यादा जिम्मेदार होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि बासी रोटी रेखा जी को खानी पड़ती है। सुनीता और पिंकी दोनों ही बासी रोटियां खा लेती हैं, लेकिन रेखा जी की तो आदत पड़ गई है ताने मारने की, तो इस बात को लेकर वे सुनीता को सुना रही थी। दो दिन बाद फिर वही सब हुआ। इस बार भी सुनीता और पिंकी ने खाना तैयार कर लिया था। तब तक सोनू ऑफिस से आते समय बाजार से गर्मा गर्म समोसा लेकर आ गया। जाहिर सी बात है, सब समोसा खाएंगे तो रोटियां तो बचेंगी ही। तो आज फिर से खाना बच गया। सुबह जब सब लोग नाश्ता करने बैठे तो उस समय सुनीता ने उन रोटियों का पुस्कुरा बनाकर सर्व कर दिया। इस पर रेखा जी का गुस्सा फूट गया, लो अब बासी रोटी खाओ। यही दिन देखना बाकी रह गया था। पर माँ, पहले खा कर तो देखिए कितना टेस्टी बना है। संतोष ने कहा, हाँ हाँ बेटा, तेरी बीवी तुझे बासी रोटी खिला रही है, तू ही खा। तुम लोगों के राज में तो बहुओं की बासी रोटी ही मिलेगी हम लोगों को। माँ, आप बेवजह का बतंगड़ क्यों बना रही हो? अब तो मेरी बात बतंगड़ ही लगेगी तुम लोगों को। तुम्हारी बीवियाँ कामचोर दूसरे दिन का खाना भी रात को ही बना कर रख देती हैं। सुनीता ने संतोष को इशारा करके चुप रहने को कहा, पर उस दिन सबका मूड खराब हो गया। अब दोनों बहुओं ने सोचा कि रोटियां गिन कर ही बनाएंगे, चाहे दोबारा आटा लगाना पड़े। पर कहते हैं ना कि इंसान जिस चीज़ से सबसे ज़्यादा भागता है वह शिद्दत से उसके पीछे पड़ जाती है। ऐसा ही कुछ सुनीता और पिंकी के साथ दोबारा हुआ। अब की बार बड़ी मौसी जी कुछ दिन के लिए घर आई थी।
सब लोग बाहर घूमने गए हुए थे। सुनीता और पिंकी घर पर ही रहकर खाने की तैयारी कर रही थी। जब सब लोग घर आए तो देखा कि वह अपने साथ कचौरी और मिठाइयाँ लेकर आए हैं। आज भी सुनीता और पिंकी को कंफर्म हो गया था कि खाना बचने वाला है और जाहिर सी बात है हुआ भी वही। खैर, वैसे भी रेखा जी तो किचन में आती नहीं थी, पर सुनीता और पिंकी परेशान थी कि इतनी रोटियों का हम करेंगे क्या। दूसरे दिन जब सुनीता और पिंकी किचन में नाश्ता तैयार कर रही थी, उस समय मौसी जी किचन में आ गई और उन्होंने कहा, कल रात की जो रोटियां बच गई थी मुझे देना जरा। सुनीता और पिंकी दोनों एक दूसरे की शक्ल देखने लगी। तो मौसी जी ने कहा, एक दूसरे का शक्ल क्या देख रही हो, रोटियां दो मुझे। लेकिन मौसी जी क्या हुआ? लेकिन मेकिन छोड़ो, और हाँ आज नाश्ता मैं बनाऊंगी। थोड़ी देर बाद मौसी जी ने बाहर नाश्ता सर्व किया। गर्मा गर्म कटलेट देखकर सबके मुंह में पानी आ गया और सभी ने उन्हें बड़े चाव से खाया। यह सब देखकर खुद रेखा जी भी हैरान थी। सुनीता और पिंकी मौसी जी को बड़ी हैरानी से देख रही थी। मौसी जी ने कहा, तुम्हारी सास तो किचन में आती नहीं है, तुम दोनों अपने तरीके से किचन को चला सकती हो, बस थोड़ी सी समझदारी चाहिए। और रही बात तुम्हारे सास की, तो उसे तो बदलना नामुमकिन है। साथ ही साथ मौसी जी ने रेखा जी को भी समझाया कि किचन बहुएं संभाल रही हैं, तुम्हें बासी खाने को नहीं देती हैं, तो क्यों बेवजह के ताने मारती हो, उन्हें उनके हिसाब से काम करने दो। यह बात रेखा जी को भी समझ में आ गई। धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ कहानी पसंद आई होगी।